Standard 7, Exercise No. 2.1 Question No. 1 Which of the drawings A and B shows? हमें हमें लिए लिए जिवर लिए ना सम लिए और रिए गीवन और लिए ना विए इन लिए सुलकुर्स, स्वेर स्वेर स्टार पाट अर गीवन अब उसमें से में क्या देखना है? 1. A 2 x 1 x 5 2. 2 x 1 x 2 3 x 2 x 3 4 is 3 x 1 x 4 अब हमें क्या देखना है इसमेंं जो फिगर है जो हमें शो कर रहा है 2 x 1 x 5 2 हमारा क्या गोल नूमबर है मतलब जो हमारे पिक्चरस होगे वोगी हमारे two pictures होगे ठीक है तो इहां पे हमारा जो B है और हो D यह हमारा D है यह हमारा क्या है इसमें हमारे दो दिये हुए है ठीक है यह दो सर्कल दिये है ना 1 5th part तो हमारा 1 5th part है जो हमारा होना चाहिए इसमें से तो आप यह आपे देख सकते हो इन figure D 1 2 3 4 5 ठीक है यह हमारा क्या हुआ है 1 5th part है जो हमारा वो शेड़ेट किया हुआ है तो हमारा A में कौन सा answer आएगा D यह हमारे 2 whole figure है और उसमें हमारा 1 5th part है वो दिया हुआ है तो solution in first में क्या आएगा हमारा figure D represent 2 times ठीक है यह 2 times है and 1 5th that is 2 multiply by 1 5 अब हम देखेंगे second one, second one में क्या दिया हुआ है जो हमारे figure होने छेटर यह हमारा हो गया तो अब कौन सा बच्चा हमारा B और उसमें हमारा कितना हो चेटर है half part 1 by 2 means half part तो यह हमारे half part दिया हुआ है तो यह आ जाएगा हमारा क्या जाएगा figure कौन सा हमारा figure B figure B represents क्या जाएगा हमारा 2 times 1 by 2 that is 2 multiply by 2 multiply में लग क्या हो जाएगा हमारा 2 times होता है यहां को बचल जाएगा अब हम देखते हैं third one इसमें क्या क्या हुआ है 3 multiply by 2 by 3 means 3 times हमारा 2 by 3 है 3 times हमारे A में है और C में है अब हमें क्या देखना है इसमें two third किसमें दिया हुआ है तो यह हमारा three three parts six में और three parts में हमारा two parts है वो shaded है तो यह आ जाएगा हमारा इस concept क्या जाएगा third में A so क्या जाएगा in third figure A B presents क्या जाएगा इकना time में हमारा three times three times हमारा दिया हुआ है two by three that is three multiply by two by three means three times two by three now we are making a fourth one in fourth one we are making three and obviously now we are making three options a, B and D so option हमारा पास C ही बच्चा है कितना दिया हुआ है three figures three whole number है वह हमारा three figures है उसका one four part है तो यह one part है one two three four one part हमारा shaded तो क्या जाएगा three times one by four तो क्या जाएगा यहांका हमारा figure कौनसा figure है हमारा figure C figure C represents कितना आएगा three times one by four that is three multiplied by one by four कितना आएगा